बाद मोधी सरकार ने देश में अब तक दो लाग करोड के पैकेज की बुनियादी धाचा पर योजनाओं की शुरुआत की है जिससे ये बिल्कुल साफ है कि सरकार की प्रात्मिक्ता, रोजगार स्रजन और आर्थिक व्रिद्धी को आगे बढ़ाने की है किसी भी देश के विकास को गती देने में इंफ्रेस्ट्रेक्टर डेवलपमेंट की बड़ी भूमिका होती है बुनियादी धाचा परियोजनाएं ना सिर्फ आर्थिक विकास को रफ्तार देती हैं बलकि इनके माध्यम से बड़े पैमाने पर रोजगार सिर्जन भी होता है इनी सूत्र वाक्यों पर अमल करते हुए मोधी सरकार ने अपने तीसरे कारेकाल में भी बुनियादी धाचा परियोजनाओं के विकास पर ध्यान केंदरित रखा है सरकार गठन के बाद अब तक देश में दो लाग करोड की बुनियादी धाचा परियोजनाओं की शुरुआत की गई है इसी करम में बीते दिनों कैबिनेट ने पश्यम बंगाल के बागडोगरा और पटना के पास बेटा में नए सिविल इंकलेव के विकास को मंजूरी दी है बागडोगरा हवाई अड़े पर नए सिविल इंकलेव के विकास में लगभग 1549 करोड की लागता आएगी ये टर्मिनल भवन 70,390 वर्ग मीटर छेतर में निर्मित किया जाएगा इसकी वारशिक छम्ता 10 मिलियन यात्रियों को सभालने की है बिहार के बेटा में भी एक नए सिविल इंकलेव को विक्सित किया जाएगा जिस पर 1413 करोड रूपे की अरुमानित लागता हैगी बेटा हवाई अड़े पर प्रस्तावित नई एकिकरेट टर्मिनल बिल्डिंग 66,000 वर्ग मीटर में फैली होगी और इसे 3000 पीक और यात्रियों को सभालने और सालाना 50 लाग यात्रियों को सेवा परदान करने के लिए डिजाइन किया गया है जरूरत पढ़ने पर इसकी कुल शम्ता को प्रतिवर्ष एक करोड यात्रियों तक बढ़ाये जा सकेगा बेटा सिविल इंकलिव को लेकर बिहार इंस्टिटूट ऑफ पब्लिक फाइन्स और पॉलिसी में अर्थशास्त्र के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर सुधानशु कुमार ने बताया कि ये एरपोर्ट बिहार के आर्थिक विकास में एहम भूमी का निभाएगा पत्ना में टूर एंड ट्रेवल्स का व्यवसाय करने वाले संतोष कुमार ने बताया कि बीटा सिविल एंकलेव के विकास से राज में परियटन को और बढ़ावा मिलेगा कुछ दिन पहले ही कैबिनेट ने लोजिस्टिक्स दक्षता में सुधार लाने भीड़ भाल को कम करने और देश भर में कनेक्टिवीटी को और बहतर बनाने के उदेश से 50,655 करोड रूपे की कुल लागत से 936 किलो मीटर लंबी आठ महतवपूर नेशनल हाई स्पीड रोड कॉरिडोर परियोजनाओं को मनजूरी दी है इन आठ परियोजनाओं के कारियान वयन से परतियक्ष और अपरतियक्ष तवर पर करीब 4.42 करोड मानो दिवस के रोजगार सिर्जित होने का अनुमान है इसके तहट 4.613 करोड रूपे की लागत से 6 लेन वाले आगरा ग्वालियर नेशनल हाई स्पीड कॉरिडोर का निर्मान किया जाएगा खड़कपुर मोरग्राम के बीच 231 किलो मीटर लंबे 4 लेन वाले एक्सेस कंट्रोल्ड हाई स्पीड कॉरिडोर का 10,247 करोड रूपे की लागत से निर्मान होगा आयोध्या में 3935 करोड की लागत से 68 किलो मीटर लंबे 4 लेन वाले एक्सेस कंट्रोल्ड रिंग रोड का निर्मान होगा रायपूर राची नेशनल हाई स्पीड कॉरिडोर के पथलगाउं और गुमला के बीच 137 किलो मीटर लंबे 4 लेन वाले खंड का निर्मान किया जाएगा कानपूर में 6 लेन वाली 47 किलो मीटर लंबी रिंग रोड का निर्मान होगा करीब 5729 करोड की लागत से 120 किलो मीटर लंबे गुहाटी रिंग रोड का चौडी करण और सुधार किया जाएगा नासिक फाटा से पूने के समीप खेर तक 30 किलो मीटर लंबे 8 लेन वाले एलिवेटेड नेशनल हाई स्पीड कॉरिडोर का 7,827 करोड की लागत से निर्मान किया जाएगा इन तमाम बुनियादी धाचा पर योजनाओं से ना सिर्फ देश के आर्थिक विकास को रफ्तार मिलेगी बलकि बड़े पैमाने पर रोजगार सिर्जन भी होगा बेरो रिपोर्ट डीरी नियूज